कौन कहता है कि गर्मी में फूलों की कमी होती है? दोस्तों, ठंड के मौसम जैसा गर्मी में उतने ज्यादा सीजनल फ्लावर्स नहीं होते हैं, लेकिन इस समय परमानेंट फ्लावर्स के भरमार होता है हमारे गार्डन में। तो ये जो सीजन है फ्रेंड्स, वसंत ऋतु, ये ऐसा समय है जिस समय आप कटिंग्स को बहुत आसानी से लगा सकते हैं। इस साल अप्रैल महीने में बहुत ज्यादा गर्मी हो रही थी, लेकिन अभी पिछले दो दिन से टेम्परेचर में गिरावट आई है। बहुत सारे राज्यों में बारिश भी हुई है, हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में भी बारिश हुई है। तो ये जो है फ्रेंड्स बहुत अच्छा अनुकूल माना जाता है स्प्रिंग सीजन और साथ में बारिश, तो कटिंग्स बहुत आसानी से लग जाती है। तो क्यों ना इस समय का फायदा उठाया जाए। तो आज इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ Permanent Flowering Plants जो बहुत आसानी से कटिंग से आप इस समय लगा सकते हैं। दोस्तों, लिस्ट का जो पहला प्लांट है वो है ये मधुमालती का फूल। और मधुमालती आप देख सकते हैं गुच्छों में खिलता है, भर भर के फ्लावरिंग होता है और एक गुच्छे में आपको कई रंग के फूल दिखता है, बेहद खूबसूरत दिखता है। अगर ये प्लांट को आप जमीन में लगाते हैं, दो तीन साल बाद जब ये प्लांट बढ़ जाता है तो आपको इसको पानी देने की भी जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि जो जड़ है वो बहुत नीचे चली जाती है। और अगर आप गमले में लगाते हैं थोड़ा पानी का ध्यान रखना पड़ता है, लेकिन गमले में भी ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। तो फ्रेंड्स, कटिंग से आप इस समय इस प्लांट को लगा सकते हैं। गमले में अगर लगाते हैं तो ट्रेलीज इसके लिए तैयार करें, कैसे भी ट्रेलीज आप बना सकते हैं। ये देखिए, एक इस तरह का ट्रेलीज मैं वायर से बनाई हूँ और बहुत अच्छे से ये ग्रो भी कर रहा है और कुछ ही टाइम इसमें फ्लावरिंग भी शुरू हो जाएगी। दोस्तों, अगला जो प्लांट है ये देखिए, ये है चांदनी का पौधा। और चांदनी का पौधा एक बहुत कॉमन प्लांट है, आपको रास्ते में अगल बगल आपको किसी के घर में ये मिल जाएगी। लेकिन इस समय ये भर भर के फ्लावरिंग करता है, पूरे गर्मी भर बहुत अच्छे से ये फ्लावरिंग करता है। कोई सा भी फूल जब भर भर के खिलता है तो बहुत सुंदर दिखता है। तो कटिंग से ये बहुत आसानी से लग जाती है फ्रेंड्स। ये एक प्लांट, ये देखिए पूरा कली से आपको भरा दिख रहा होगा। ये कुछ टाइम पहले मैंने कटिंग से एक पौधा तैयार की थी और अभी कुछ टाइम पहले इसी के दो कटिंग्स लेके मैंने यहाँ बस इसी के गमले में खोज दी थी। तो आप देख सकते हैं इसमें किस तरह पत्तियां निकल रही है, तो इसका मतलब ही है कि रूटिंग आना शुरू हो चुका है। तो मैं देखिए इसको निकाल के आपको दिखाती हूँ और देखते हैं किस तरह इसमें रूटिंग हुई है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत हल्का सा रूटिंग हुई है, बहुत ज्यादा नहीं रूटिंग अभी तक हुआ है। तो हमें बहुत जल्दी इसको डिस्टर्ब भी नहीं करना है। अभी तो मैं आपको बस दिखाने के लिए इसको निकाली हूँ, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, पत्तियां निकल जाने के बाद भी उसको डिस्टर्ब नहीं करना है। एटलीस्ट डेढ़ से दो ढाई महीना उसको रखना है कटिंग को, उसके बाद ही उसको आपको रिपोर्ट करना है। दोस्तों, अगला जो पौधा है खूबसूरत सा इसमें फूल खिलते हैं। ये देखिए छोटी-छोटी पिंक कलर के फ्लावर्स। ये क्रीपर है जिसका नाम है लेप्टोपस, पूरा नाम है एंटीगोनॉन लेप्टोपस। इसका जो कॉमन नाम है वो मुझे भी नहीं पता है। रास्ते में आते जाते आपको ये पौधा खूब मिलेंगे। इसको आप लगा सकते हैं, कटिंग से आप इस पौधे को लगा सकते हैं, गमले में भी लगा सकते हैं। क्रीपर है तो आपको ट्रेलीज जरूरत पड़ेगी, तो मुझे लगता है कि ट्रेलीज में ये बहुत सुंदर दिखेगा। मैं भी कोशिश करूंगी इस प्लांट को गमले में लगाने के लिए, तो इस प्लांट को भी आप इस समय जरूर ऐड कर सकते हैं। पूरे गर्मी भर इसमें फ्लावरिंग होती है फ्रेंड्स। दोस्तों अगला जो खूबसूरत परमानेंट प्लांट है जो कटिंग से बहुत आसानी से इस समय आप लगा सकते हैं, ये है फर्स्ट लव का प्लांट और इसे गोल्डन पांडा भी कहा जाता है। गोल्डन पेंडा, चूंकि इसका कलर जो आप देख सकते हैं गोल्डन कलर का है। इसमें लाल रंग, पिंक कलर, कई कलर्स आते हैं, गुच्छों में खिलता है आप देख सकते हैं, और लॉन्ग लास्टिंग फ्लावर है। एक हार्डी प्लांट है फ्रेंड्स, इसको आप लगा सकते हैं। इसके इस तरह के आप डाली ले सकते हैं, पेंसिल जैसे मोटा डाली, और कटिंग से बहुत आसानी से ये लग जाती है। तो फ्रेंड्स इस मौसम का फायदा उठाइए, बसंत ऋतु और साथ में जो टेम्परेचर का डाउन होना, बारिश होना है, तो इसको जरूर आप लगा लें। दोस्तों अगला जो पौधा ये देखिए, ये गुच्छों में खिलता है, ये भी बहुत खूबसूरत प्लांट है। आजकल तो इसके कई रंग आने लगे हैं, लेकिन ये पर्टिकुलर कलर आपको रास्ते में दिख जाएंगे। ये है कनेर, ओलियंडर जिसे कहा जाता है, और इसकी इसमें भी हल्की सी भीनी भीनी खुशबू होती है। मेरा जो ये प्लांट है ये कटिंग से ही लगा हुआ प्लांट है। कटिंग्स बहुत आसानी से लग जाती है, तो इसके आप टिप कटिंग भी ले सकते हैं या मोटी पेंसिल जैसा कटिंग भी ले सकते हैं। कैसे भी कटिंग्स इसके लग जाते हैं फ्रेंड्स। दोस्तों गर्मी में कटिंग्स लगाने के टाइम हमें बस एक ही चीज का ध्यान रखना है कि मॉइस्चर मेंटेन होनी चाहिए, थोड़ा शेड में कटिंग को रखना है। आप किसी बड़े गमले में कटिंग्स लगा सकते हैं या कटिंग जिसमें लगा रहे उस गमले को किसी बड़े गमले के मिट्टी के ऊपर रख दीजिए। फ्रेंड्स कनेर का एक दूसरा पौधा ये देखिए, ये भी कनेर के नाम से ही जाना जाता है और इसको कैस्केबेला थेवेटिया भी कहा जाता है, ये इसका साइंटिफिक नेम है और इसमें येलो रंग कॉमन होता है, लेकिन ये देखिए ये वाला जो रंग है ये थोड़ा अनकॉमन कलर है। घंटी फूल के नाम से ये जाना जाता है, शिव जी को चढ़ते हैं, तो इसके भी कटिंग्स आप लगा सकते हैं। आपको रास्ते में इसके बड़े-बड़े पेड़ नजर आएंगे, लेकिन आप इसको गमले में भी फ्रेंड्स लगा सकते हैं। दोस्तों अगला जो प्लांट है वो गर्मी के लिए one of the best plant माना जाता है, ये है बोगनविलिया। बोगनविलिया में भी आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन मिल जाएंगे और ये जो आप देख रहे हैं ये मल्टी पेटल बोगनविलिया है, बहुत सुंदर लगता है, गमले में भी बहुत अच्छा लगता है, जमीन में तो अच्छा लगता ही है। कटिंग से आप इस समय बहुत आसानी से लगा सकते हैं। पर्टिकुलर ये वाली जो प्लांट का वैरायटी है इसको मैं कटिंग से लगाई हूँ, गमले में लगाई हूँ, फ्लावरिंग हो रही है फ्रेंड्स, तो आप भी इसको इस समय जल्दी लगा लें।
दोस्तों, अगला जो खूबसूरत या प्लांट देख रहे हैं, गुच्छों में से फ्लावरिंग होती है, ये है मैक्सिकन हनी सकल का प्लांट, एक परमानेंट प्लांट है। सारा साल खिलते रहती है, लेकिन ये पर्टिकुलर वसंत ऋतु से लेकर मई जून तक इसमें बहुत अच्छा गुच्छे गुच्छे में फ्लावरिंग खिलता है। तो इसको भी आप फ्रेंड्स इस समय लगा सकते हैं, एक नो केयरिंग वाली प्लांट है। और आप देख सकते हैं इसके जो ब्रांचेस है, इसमें आप देख सकते हैं कि इस तरह रूट्स निकली है। तो ऐसे ब्रांचेस को अगर आप कटिंग करके लगा देंगे, हंड्रेड परसेंट चांसेस है कटिंग से लगने की। तो इस समय आप बहुत आसानी से इसके प्लांट्स को लगा सकते हैं फ्रेंड्स। दोस्तों, अगला जो खूबसूरत पौधा है ये है इक्सोरा। इक्सोरा में आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन मिल जाएंगे। दोस्तों ये देखिए, ये मेरा इक्सोरा का प्लांट, ये पिंक कलर का इक्सोरा है और आप हर ब्रांचेस में देख सकते हैं किस तरह कली बन रहा है। तो ये इसके ग्रोइंग सीजन है, इसके डाली को आप कटिंग को आप लगा सकते हैं। इस तरह अगर डाली लेंगे तो कटिंग हंड्रेड परसेंट लग जाएगी। तो फ्रेंड्स इक्सोरा को भी आप इस महीने अप्रैल मंथ में कटिंग से लगा सकते हैं। फ्रेंड्स अगला जो प्लांट है ये है टिकोमा, ये भी गर्मी में भर भर के फ्लावरिंग करता है। टिकोमा में भी बहुत सारे वैरायटीज आजकल मार्केट्स में आने लगे हैं। तो फ्रेंड्स टिकोमा के कटिंग्स को भी आप इस समय जरूर लगाइए। दोस्तों अगला जो खूबसूरत पौधा है जिसमें गुच्छों में फ्लावरिंग होती है, ये है पेंडोरिया जैस्मिनोइड्स, जिसे अक्सर लोग वेनेस्टा के नाम से जानते हैं। इसमें सफेद रंग का भी एक आता है, वो भी देखने में बेहद खूबसूरत दिखता है। इसको भी आप कटिंग से लगा सकते हैं। कटिंग्स अप्रैल खत्म होने के पहले पहले लगा लीजिए, क्योंकि आगे ज्यादा गर्मी हो जाएगी, कटिंग्स लगने में मुश्किल होगी। दोस्तों अगला जो यूनिक प्लांट है, बेहद खूबसूरत इसके फूल होते हैं। ये देखिए, ये है हाइड्रेंजा। इसके में गुच्छों में फ्लावरिंग होती है, पिंक कलर के हाइड्रेंजा होती है और ब्लू कलर के भी हाइड्रेंजा आपको देखने को मिलेगी। तो इसके भी कटिंग्स आप इस समय फ्रेंड्स आप लगा सकते हैं। ऐसे तो हाइड्रेंजा बहुत धूप बर्दाश्त नहीं कर पाती है, लेकिन अगर आप शेड वाली जगह में रखेंगे और इस तरह के जो डाली मैंने आपको दिखाई ऐसे लगा लगाएंगे तो इस समय ये कटिंग से लग जाएगी। थोड़ा कॉस्टली आता है इसके प्लांट, तो इसको भी आप कटिंग से इस समय लगा सकते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स नेक्स्ट प्लांट है थनबर्गिया इरेक्टा, इसे घंटी फूल भी कहते हैं। इसको भी आप इस समय कटिंग से बहुत आसानी से लगा सकते हैं। अगला जो पौधा है ये है यूफोबिया मिली, इसमें भी कलर्स आते हैं। ये देखिए, ये तो पीला रंग है, छोटा सा छोटे छोटे इसमें फ्लावर्स आते हैं, लॉन्ग लास्टिंग फूल होते हैं, कांटादार पौधा है, तो इसकी कटिंग्स को भी आप बहुत आसानी से लगा सकते हैं। पानी से आपको इसको बचा के रखना है जब आप कटिंग लगाते हैं, ओवर वाटरिंग ना करें। किसी का एक बड़ा साइज का ये फूल है फ्रेंड्स, ये भी पीला रंग का है। रेड कलर जो है ये कॉमन है, गर्मी भर इसमें भर भर के फ्लावरिंग होती है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अगला जो परमानेंट प्लांट जो गर्मी में भर भर के फ्लावरिंग करता है ये है चंपा। इसमें भी बहुत वैरायटीज आजकल मार्केट में आने लगे हैं, लेकिन इसके कटिंग्स को बहुत आसानी से आप लगा सकते हैं। कटिंग्स लगने में थोड़ा टाइम लगता है लेकिन लग जाती है।
तो इस सीजन में इसके कटिंग को आप लगा सकते हैं फ्रेंड्स। अभी कुछ टाइम पहले मैं इसके कटिंग को लगाई थी और ये देखिए महीना भर में इसमें आ, किस तरह पत्तियां वगैरह निकल आई है। इसको मैं अभी डिस्टर्ब नहीं करूंगी क्योंकि डिस्टर्ब करने से हो सकता है प्लांट ग्रो ना करे। तो फ्रेंड्स आप चंपा के कटिंग को भी आप इस समय लगा सकते हैं। दोस्तों अगला जो प्लांट है यूनिक प्लांट है, रेयर प्लांट है और बहुत शुभ माना जाता है, ये है ब्रह्म कमल का पौधा। जैसे कि मैंने बताया ये काफी रेयर प्लांट है, कई बार नर्सरीज वगैरह में भी आपको ये प्लांट नहीं मिलेगा, लेकिन इसकी कटिंग से प्लांट ग्रो करना काफी आसान होता है। तो कहीं भी अगर आपको पत्तों की एक कटिंग मिलती है तो आप बहुत आसानी से इसके प्लांट को लगा सकते हैं। इसके पत्तों की कटिंग को कैसे लगाना है, कैसे मिट्टी में लगाना है, इसके ऊपर ऑलरेडी इस चैनल में एक वीडियो है, आप उसको जरूर देखिए फ्रेंड्स। ये देखिए इसके कटिंग से ये कई सारे पौधे मैं ऑलरेडी तैयार कर चुकी हूँ। तो इसके कटिंग को आप इस समय लगा सकते हैं। इसमें फ्लावरिंग जो शुरू होती है मई जून से शुरू होती है और ठंड आते आते जब तक ना बहुत ज्यादा ठंड आती है तब तक इसमें फ्लावरिंग होती है। तो एक बार प्लांट जब मैच्योर्ड होता है तभी इसमें फ्लावरिंग होती है फ्रेंड्स। तो ये था कुछ परमानेंट प्लांट्स जिसकी कटिंग को आप अप्रैल खत्म होने के पहले पहले जल्दी से लगा लीजिए फ्रेंड्स। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा जरूर शेयर करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करने बिल्कुल ना भूले और जो फ्रेंड्स इस चैनल में नए हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल बटन को ऑल में सेट कर दे ताकि आने वाले हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स इसी के साथ आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करती हूँ। Thank you for watching friends, happy gardening.